vigyan aur hum में आप सबका स्वागत है। क्लास में हम jeevo me vividtha का यह दूसरा पाठ पढ़ रहे हैं। हमने पिछली कक्षा में जाना कि वर्गीकरण का आधार क्या होता है, यानी कि किसी भी जीवों की विविधता के अध्ययन को सहज करने हेतु जब हम उनकी सम, समानताओं एवं विषमताओं के आधार पर उन्हें विभिन्न समूहों में बांटते हैं तो उसे क्या कहते हैं, वर्गीकरण कहते हैं, यानी कि क्लासिफिकेशन कहते हैं। और जिस शाखा में इसका हम अध्ययन करते हैं उसे क्या कहते हैं, वर्गिकी या वर्गीकरण विज्ञान यानी कि टैक्सोनॉमी कहते हैं। सर्वप्रथम कैरोलस लीनियस ने टैक्सोनॉमी की स्थापना की और उनको क्या कहा जाता है, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी भी कहा जाता है। लीनियस ने ही चार इकाइयाँ दी थी, जैसे फाइलम, क्लास, जेनरा और स्पेसीज। उसके बाद अनेक वैज्ञानिक आए जिन्होंने उसको फिर अनेक समूहों में फिर बांटा। जैव विकास यानी कि ऑर्गेनिक एवोल्यूशन के सिद्धांत का यह मानना है कि सरल प्रकार के जीव धीरे धीरे क्रमबद्ध रूप से जटिल होते जाते हैं। मतलब जैव विकासवाद का सिद्धांत यह है कि जितने सारे सरल जीव है वो धीरे धीरे क्रमबद्ध रूप से क्या होते हैं, जटिल होते जाते हैं, यानी कि सूक्ष्म जीव से ही सभी जीवों का, जटिल जीवों का निर्माण इस पर आधारित है, जिसके फलस्वरूप 3500 मिलियन वर्ष के इतिहास में हजारों प्रकार के जीवों की उत्पत्ति हो चुकी है। प्रवर-, परिवर्तन के बिना विकास एवं नए जीवों की उत्पत्ति संभव नहीं है, है ना। जब तक परिवर्तन उसमें नहीं होगा तब तक जीवों की, जीवों की उत्पत्ति संभव नहीं है, ना ही नए जीव फिर उत्पन्न हो सकते हैं। यह जीवों के बेहतर जीवन यापन के लिए क्या है, अत्यंत जरूरी है। बढ़ती जाती है उस तरह से उनके नए लक्षण और नए अंग का निर्माण होना फिर शुरू हो जाता है। विकास के क्रम में जो नए जीव उत्पन्न होते हैं वे पुराने जीवों की अपेक्षा अधिक विकसित एवं जटिल होते हैं। हम लोगों ने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है कि किस तरह से पहले प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं का उत्पन्न हो-, उत्पन्न हुई थी, फिर यूकैरियोटिक कोशिकाएं फिर बनी, और प्रोकैरियोटिक जो कोशिकाएं थी वो बहुत ही अविकसित थी, लेकिन जो यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती है और उसके जीव जो होते हैं वो काफ़ी विकसित धीरे-धीरे होते चले गए। जैव विकास को वर्गीकरण से जोड़कर देखने पर हमें यह ज्ञात होता है कि कुछ जीव ऐसे भी हैं जिसमें कोई खास परिवर्तन नहीं हुआ है, जबकि बहुत सारे जीव हैं जिसमें बहुत तरह के परिवर्तन आ चुके हैं। चार्ल्स डार्विन ने अपनी पुस्तक the origin of species में अपने विकासवाद के सिद्धांत का विवरण दिया है। चार्ल्स डार्विन नाम के एक वैज्ञानिक है, दार्श-, दर्शनवादी हैं। उन्होंने क्या किया, the origin of species में अपने विकासवाद का सिद्धांत उन्होंने दिया है।
इनके अनुसार जीवों में लगातार विभिन्नताएं होती हैं। प्राकृतिक चयनवाद यानी कि नेचुरल सिलेक्शन नामक बल लाभदायक विभिन्नताओं को चुनकर उन्हें विकास की दिशा प्रदान करते हैं, जिसके फलस्वरूप नए जीवों की उत्पत्ति होती है। विकास की प्रगति के कारण आज संसार में इतनी विशाल जैव विविधता पाई जाती है। जीवों का वर्गीकरण करते समय जैव विकास को ध्यान में रखना इसलिए आवश्यक है क्योंकि विकास के क्रम के अनुसार ही उन्हें समूहों में बांटा जा सकता है। यानी कि चार्ल्स डार्विन जो है वो क्या है, the origin of species नामक अपने विकासवाद सिद्धांत में उन्होंने वर्णन किया है अपना कि नेचुरल सिलेक्शन के आधार पर ही विभिन्न नए जीवों की उत्पत्ति होती है। जब प्रकृति जिस जी जीव को चुनती है और फिर उसमें कुछ परिवर्तन होते हैं तो इस तरह से धीरे धीरे नए नए जीवों का निर्माण फिर शुरू होता है। हम लोग जानते हैं कि टैक्सोनॉमी क्या है, जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवों का वर्गीकरण एवं उनका नामकरण उनकी समानताओं के आधार पर किया जाता है, जबकि क्रमिकी सिस्टमेटिक्स विज्ञान की वो शाखा है जिसमें हम जीवों का वर्गीकरण, नामकरण तथा पहचान के साथ साथ उनके विकासशील संबंधों का भी अध्ययन करते हैं। अर्थात क्रमिकी के दो भाग है, प्रथम भाग में जीवों का वर्गीकरण एवं नामकरण आता है और दूसरे भाग में जैव विकास एवं जीवों के आपसी संबंधों का विवरण होता है। अब वर्गीकरण समूहों की पदानुक्रमिक संरचना। अब हम देखते हैं कि किस तरह से वर्गीकरण का जो सिद्धांत है उसके संरचना है उसको किया जाता है। कैरोलस लीनियस ने समस्त जीवों को दो जगत में बांटा, हम लोग जानते हैं, प्लांट किंगडम और दूसरा है एनिमल किंगडम। इसके पश्चात प्रत्येक जगत को समानता और असमानताओं के आधार पर क्रमशः क्लास, ऑर्डर, जीनस, स्पेसीज में संगठित किया। आगे चलकर दो और समूहों फाइलम और फैमिली यानी कि संघ और कुल का भी गठन किया गया। इस तरह से वर्गीकरण की सात अभी श्रेणियां हैं, इस तरह से सजाया जा सकता है। सबसे पहले जगत प्लांट है या एनिमल है, उसके बाद फाइलम या डिवीजन, उसके बाद क्लास, उसके बाद ऑर्डर यानी कि गण, कुल, फैमिली, वंश और फिर जाति। वर्गीकरण के वर्गीकरण के सबसे छो, छोटे समूह को जाति कहा जाता है और जो कि वर्गीकरण की सबसे आधारभूत इकाई होती है। जाति जो है वो जीवों के ऐसे समूह को कहा जाता है जिनके सदस्य के लक्षण काफ़ी हद तक एक दूसरे से आपस में मिलते जुलते हैं, जो आपस में प्रजनन करने की भी क्षमता रखते हैं। विकास के क्रम में सर्वप्रथम नई जाति की उत्पत्ति होती है। अंततः नई जातियों का निर्माण इस बात का प्रतीक है कि विकास की क्रिया जो है वो क्या है, प्रगतिशील होती है। आर व्हिटकर ने आ, सभी जीव जंतुओं के समूह को पांच जगत में बांटा, जिनको आज भी हम इसका अध्ययन करते हैं। पहला जगत monera यानी कि kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम animelia. और इन पांच जगत वर्गीकरण की मुख्य विशेषताएं और लक्षण आइए हम लोग अब देखते हैं। सबसे पहले तो हम ये चार्ट देखते हैं कि सबसे पहले जीवधारी और ये क्या है, प्रोकैरियोटिक है या फिर यूकैरियोटिक है। फिर हम यूकैरियोटिक को दो जगत में बांट सकते हैं। एक है monera एक कोशिकीय और दूसरा जगत हो गया monera protista, ठीक है। और फिर एक तरफ आ गया बहुकोशिकीय जीव। फिर बहुकोशिकीय जीव को हम दो भागों में बांटते हैं, एक कोशिका भित्ति सहित और एक कोशिका भित्ति रहित। अब कोशिका भित्ति सहित में फिर इसको दो भागों में बांट सकते हैं, एक प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले जीव और दूसरे प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव। और ये कोशिका भित्ति में हम उसको एक इसमें बांट सकते हैं, ये है animelia में। अब कोशिका भित्ति और सहित में फिर उसको दो भागों में बांट सकते हैं, एक जगत फंजाई आ जाएगा प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले, और plantae में आ जाएगा प्रकाश संश्लेषण करने वाले। आप इस चार्ट पे चार्ट को अच्छे से देखिए और इसको ध्यान से देखिए कि ये जो पांचों जगत है इसको किस किस तरह से डिवाइड किया गया है। इनकी जगत monera, protista जो ये है इसको यूकैरियोटिक कोशिकाओं के दो भागों में रखा गया है। एक भाग में ये monera है, protista है और दूसरे में बहुकोशिकीय जीव है। फिर एक में आते हैं कोशिका भित्ति सहित, यानी कि कोशिका भित्ति किसमें पाए जाते हैं तो प्लांट में ही पाए जाते हैं। और कोशिका भित्ति रहित यानी कि कोशिका भित्ति किसमें नहीं पाई जाती है तो जीवों में कोशिका भित्ति यानी कि जंतुओं में नहीं पाई जाती है। तो और कोशिका भित्ति सहित में भी क्या है कि प्रकाश संश्लेषण करने वाले और प्रकाश संश्लेषण करने वाले नहीं, यानी कि स्वपोषी परपोषी जो जीव होते हैं वो, यानी कि फंजाई जो है वो क्या, उसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है, जबकि plantae इसमें आ गया, ये इसमें क्या आ गया, इसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। monera जगत को, इस जगत में सबसे प्राचीन, सरल तथा प्रोकैरियोटिक सूक्ष्म जीवों को सम्मिलित किया गया है। इसमें विभिन्न प्रकार के जीवाणु, नील हरित शैवाल, साइनोबैक्टीरिया, माइक्रो माइकोप्लाज्मा आदि आते हैं, है ना। ये क्या होते हैं, इस जगत के जीव पोषण की दृष्टि से स्वपोषी या परपोषी दोनों हो सकते हैं। जीवाणुओं के अनेक रूप होते हैं, जैसे कोलाई, बेसिलस, रॉड शेप होता है, स्पाइरला, ये ये बहुत तरह के होते हैं, है ना। इसमें खास बात क्या है कि इसमें दीर्घ कोशिका भित्ति पाई जाती है जो श्लेष्मक से घिरी रहती है। इसमें केंद्रक, केंद्रिका तथा केंद्रक झिल्ली नहीं पाया जाता है। आनुवांशिक पदार्थ हिस्टोन रहित डीएनए होता है तथा झिल्ली से घिरे कोशिका जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी, ईआर आदि भी नहीं पाए जाते हैं। कुछ जीवाणुओं में क्लोरोफिल पाया जाता है जिससे ये प्रकाश संश्लेषी होते हैं, इनके प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, जबकि अन्य जीवाणुओं में यह परपोषित होते हैं, इनकी यह हेट्रोट्रॉपिक होते हैं, दूसरे जीवा जीव पर रहकर अपना भरण पोषण करते हैं। ये monera कुल के एक जीवाणु है जिनकी देखिए ये कोशिका भित्ति होती है और ये जो कोशिका झिल्ली होती है और ये डीएनए इसके पूरे सरफेस में इसका तैरता है, मतलब इसके भीतर, और ये इसके सिलिया रोम होते हैं। protista, इस जगत में मुख्यतः विभिन्न प्रकार के जलीय, एक कोशिकीय, सरल यूकैरियोटिक सूक्ष्म जीव ही सम्मिलित होते हैं। किंगडम monera एवं जटिल बहुकोशिक यूकैरियोटिक किंगडम plantae, फंजाई तथा animelia के बीच की एक कड़ी का काम करता है। इस जगत के प्राय जीवों में प्रचलन के लिए रोम की जग की तरह सीलिया या फ्लेजिला पाया जाता है। इसमें ये monera में क्या पाया जाता था कि रोम के तरह है ये सीलिया, लेकिन इसमें सीलिया और फ्लेजिला पाए जाते हैं। पोषण की दृष्टि से कुछ प्रो, protista जो होती है प्रकाश संश्लेषी यानी कि स्वपोषी एवं कुछ परपोषी इसमें भी होते हैं। परपोषी जीव या तो परजीवी, पैरासाइटिक या स्पेरोफाइटिक होते हैं। मृतजीवी सड़े गले पदार्थों पर अपना जीवन यापन करते हैं, जबकि स्वपोषी जो होते हैं प्रोटिस्ट में एल्गी जो शैवाल है जैसे डायटम, युगलिना आदि की तरह कासाविकीय जीव तथा परपोषी रूपों में स्लाइम मोल्ड एवं प्रोटोजोन्स को शामिल किया जाता है। स्लाइम मोल्ड एक प्रकार का अपघटक डिकम्पोजर है और प्रोटोजोआ का उदाहरण तो आप जानते हैं, अमीबा, पैरामीशियम, ये सारे क्या है, प्रोटोजोआ के उदाहरण हैं। फंजाई, इस जगत में उन बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक जीवों को सम्मिलित किया गया है जो क्लोरोफिल वर्णक नहीं पाया जाता है। मतलब कि फंजाई में ऐसे पौधे हैं या यूकैरियोटिक जीव हैं जिसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है और इनमें कोशिका भित्ति लेकिन पाई जाती है। ये परजीवी, सहजीवी या मृतोपजीवी भी हो सकते हैं। क्लोरोफिल के अभाव में अपना भोजन स्वयं तैयार नहीं कर सकते हैं। यह सूक्ष्म या बड़े जैसे मशरूम, विश्वव्यापी तथा सभी परिस्थितियों में पाए जाते हैं। इनके शरीर की संरचना धागे जैसे कवक जाल या माइसेलियम की तरह होती है और ये इसके उदाहरण है म्यूकर, पेनिसिलियम या आदि। कवक या फंजाई जो है मृत कार्बनिक पदार्थों पर अपने कवक तंतु फैलाकर उसमें घुस घुस जाते हैं और अपना पाचक एंजाइम से पदार्थों में घुलकर उसके जो पोषक तत्व है उसको वो सोखते रहते हैं। जैसे रिंग वर्म जो होता है, चर्म रोग जो दांत जिससे होता है, कोशिका भित्ति से ये होती है और कवक ईस्ट जो है ग्लाइकोजन के रूप में फिर उसमें पाया जाता है।
plantae, इस जगत में यूकैरियोटिक, प्रकाश संश्लेषी, बहुकोशिकीय तथा कोशिका भित्ति वाले जीवों को सम्मिलित किया गया। मतलब plantae में हर प्रकार के प्लांट पाए जाते हैं जिसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, जिसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। भूरे शैवाल, मॉस, फर्न, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म के पौधे, मतलब छोटे छोटे पौधों से लेकर विशालकाय पौधे इसमें इस plantae किंगडम में आते हैं। animelia, इस जगत में सभी यूकैरियोटिक बहुकोशिकीय जीवों को रखा जाता है जिसकी कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। इनकी हम लोगों को पता है कि जंतुओं में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, यह सिर्फ पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है और जंतु जंतु कोशिका में सिर्फ कोशिका झिल्ली पाई जाती है। तथा यह जीव परपोषी होते क्योंकि क्लोरोफिल वर्णक इसमें नहीं पाए जाते, यानी कि हम अपना भोजन स्वतः नहीं बना सकते हैं, हम किसी न किसी पर निर्भर रहते हैं, तभी हम अपना भोजन, चाहे वो पेड़ पौधे हो चाहे फिर किसी अन्य स्रोत पर हम अपना भोजन दूसरे पर निर्भर रहते हैं। अंततः इनका विस्तार से वर्णन हम इसी अध्याय में करेंगे, plantae का और प्राण जगत का और पादप जगत का। अगली कक्षा में हम फिर इसका विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।